वादा किया था कि एक एसी मूवी लाओंगा जिसका एक्स्प्लानेशन आपको पूरे यूटूब पर कहीं पर भी नहीं मिलेगा और ये मूवी मेरी वन आफ दफेवरेट साइकोलोजिकल हॉरर थ्रिलर मूवी है इस मूवी का नाम है दकनेल ये मूवी दोजर चोदा में रि आउट ओफ हन्रेड रॉटन टमेटोस पर ये 71 परसेंट फ्रेश है विद 48 परसेंट ओडियन स्कोर बिना किसी देरी किये रोल दे इंट्रो तो हमारे कल्ट के ट्रेडेशन के हिसाफ से पहले मैं आपको मूवी के मेन कैरेक्टर से इंट्रेडूस करवा देता हूँ जिससे आपको मूवी समझने में आसानी होगी तो पहले है डेविड जो कि एक फिल्म आर्काइविस्ट था अब जिनको नहीं पता कि एक फिल्म आर्काइविस्ट का काम क्या होता है तो उन्हें मैं बता दू कि जो हिस्ट्री से रेलेटेड पूरानी डॉक्युमेंटरी और वहां डेविड स्कूल के बच्चों को एक पुरानी फूटेज दिखाता है और इस फूटेज में बीच-बीच में डिस्टर्बिंग इमेज़स आता है जैसे कोई किसी के आखे निकाल रहा है और उसके बाद खून से सने कपड़े और घासों में पड़ी किसी की लाश इत् सरप्राइज एक घर था वह अपनी बीवी को घर दिखाने के लिए ले कर जाता है और वह घर उसकी दिए को बहुत पसंद आता है वो दोनों घर के अंदर जाते है और डेवीड उसकी बीवी से कहता है कि तुम जाकर अंदर घर देख कर ours यहां बेहीं पर खड़ाओ उसकी तो यह नहीं पता कि कैनल का मतलब क्या होता है तो मैं उनको यह बता दू कि कैनल मतलब एक artificial river होती है जो कि सामान के shipping के लिए बनाई गई होती है या फिर जाधा तर तो drainage के लिए बैक टू दे मूवी उस टेनल के chamber का धकन ओपन था पर डेविड उस पर जाता ध्यान नहीं देता उसकी बीवी उससे कहती कि उसे एक surprise बहुत पसंद आया उसके बाद हमें कुछ सालों के बाद का scene दिखाया जाता है जहां पर डेविड और Alice सो रहे थे और डेविड के आख Alice क पर आए message से खुल जाती है वह Alice को उठाता है और कहता है कि तुम्हारे phone पर इस वक्त किसका message आया है उसी वक्त उनका बेटा बिली वहाँ पर आ जाता है और वो कहता है कि किसी आवस से उसके साथ टॉलेट में जाता है बिली अपने पिता से पूछता है कि क्या आपको पिस अपने कमरे में जाता है वहाँ Alice से पूछते है कि किसका message था तो वह कहती है उसके boss कोई life नहीं है इसलिए उसको लगता है कि 24 गंटे हर कोई free होगा उसके बाद सीन सीधा सुबो को मुड़ती है जहां पर डेविड अपने बेटे बिल को school छोड़ने के लिए जा रहा बिल दोडते हुए आगे चला जाता है और एक public toilet के सामने जाके खड़ा हो जाता है डेविड उससे कहता है कि मैंने तुम्हें कहा था यहाँ पर मत जाना यह जगा बहुत गंदी है तो बिल कहता है कि उसके school में एक लड़की है जिसको लगता है इस toilet के अंदर भूत है बाद डेविड उससे school छोड़के काम पर चला जाता है वहाँ डेविड की कली Claire उससे कहती कि पुलिस आर्काइब से एक पूरानी footage आई है जो शायद तुम देखना चाओ डेविड अखेला ठेटर में बेटके footage देखता है और यह footage एक crime scene का होता है जो कि साल 1902 का था इस footage मे पूलिस खून से सने हुए कपड़े दिखा रही थी और उसके बाद एक खून से भरा हुआ चाकू उसके बाद एक घर दिखाया जाता है जहांपर यह crime हुआ था डेविड उस घर को दिखकर थोड़ा शौक होता है क्योंकि जिस घर में डेविड अब रह रहा था यह वही पूलिस एक आदमी को पकड़ कर ले जा रहे थे और यह फूटेज यहां पर ही खतम हो जाती है उसके बाद सीन सिधा डेविड के घर पर मुड़ती है जहां पर डेविड और एलिस एक पार्टी में जाने के लिए तयार हो रहे थे डेविड अपने बीवी से कहता है कि मेरा दिन आज बहुत अजिब था मैंने एक पूरानी फिल्म देखी जो साल 1902 से थी हमारा घर उसके अंदर था एक आदमी ने उसकी बीवी को मारा था इसी रूम में एलिस शौक में पूछती है क्या पर डेविड उससे कहता है कि मुझे कोई फरक नहीं पड़ता हर पुराने घ क्यों नहीं जब तक मैं कोई ड्रिंक ले लेता हूँ डेविड ड्रिंक काउंटर से ड्रिंक पीते पीते अपनी बीवी को इक घूर रहा था उसकी बीवी एक आदमी के साथ बात कर रही थी वह आदमी एलिस को टेच कर रहा था और आदमी का ध्यान बाद में डेवीड पर एलिस को साथ कहता है कि तुम्हारा पती हमें वहाँ से देख रहा है आदमी को हात लगा रहा था और उसकी बीवी बाद में उसके पदरफ कैसे डर की नजर से देख रही थी उसी वक्त क्लेर वहाँ पर आती है और कहती कि और साथ-अट फुटेजेस आई है जो शायद तुम देखना चाओ डेवीड अकेला ठेटर में वो फुटेज देखता है और ये फुटेज पहले वाली की बात की फुटेज थी जहाँ पुलीस वाले एक आदमी को पकर कर ले जाते है और उसके बाद एक औरत दिखाई जाती है दो बच्चों के साथ और फिर से वही खुन से भरे हुए कपडे और उसके बाद पुलीस को कैनल से एक बाड़ी बैक बरहमत होती है जिसके अंदर एक लाश थी जब पुलीस वो बाड़ी बैक खुल कर देखती है तो वो बाड़ी के उपर बहुत बुरी तरह चाकू से वार किये गए थे और फुटेज वहाँ पर ही खतम हो जाती है उसके बाद सीन डेवीड के घर पर मुरती है जहां पर डेवीड अपनी बीवी को अपने बच्चे के दीवार उपन हो जाती है और उस दीवार के पीछे वही आदमी था जिसने अपनी बीवी का खून किया था और उसके पीछे कुछ लोग खटेते मास्क पहने डेवीड शौक में नीन से उटता है और उसे पता चलता है कि एक डराबना सपना था डेवीड उटकर अपने बीवी का पीछा करना शुरू करता है तो वो देखता है कि उसकी बीवी उसी आदमी के साथ घुमरी थी जिसके साथ उस दिन वो पाल्टी में थी डेवीड उनका पीछा करने पर डेवीड को पता चलता है कि उस आदमी का घर उनके घर से जाधा दूर नहीं है वो भार से ख पटाफट स्कूल जाता है और उसके बेटे को वहां से पिक करके घर पे खाना खिलाता है और उसको सुलाने के बाद वो फिर से उस आदमी के घर पे जाता है। उसके दिमाग में उसके बीवी और आदमी के घुम रहे और उसे उल्टी करने के लिए उसी पब्लिक टॉयलेट में चला जाता है जहां पर उसके बेटे को लगता था कि भूत है। आदमी का आवाज सुनाई देती है कि मालिक को तुम्हारी जरूरत है। उसके कान में जोर दोर से आवाज आना शुरू हो जाती है और वो क्यूभी कल का दर्वाजा खोलके रेंगते वे वहाँ से बहार निकलता है। क्योंकि उसके हालत बहुत खराब थी। उसे पास ही में अपने बीवी के चिलाने के आवाज सुनाई देती है। वो रेंगते हुए महाँ पर जाता है तो उसे दिखता है कि कोई उसकी बीवी वो कनेल के पास मारने के कोशिश कर रहा है। उसकी बीवी जोर-जोर से चिला रही थी कि वो मरना नहीं चाती पर वो उस हालत में नहीं था कि वो उसे बचा सके और वो वहीं पर बेहुश हो जाता है। उसकी बीवी ने कहा था कि वो कल रात को थोड़ी देर तक काम करेगी पर जब उसने उसके कलिक को फोन लगा कर पुछा तो उसके कलिक ने कहा कि वो तो शाम को पाच बज़े यहां से निकल गई और उसका फोन भी नहीं लग रहा तब से। और हमें दिखाया जाता है कि मिरर में से वो आदमी जिसने अपनी बीवी को मारा था वो उन्हें देख रहा था। डेवीड को महसूस होता है कि कोई उन्हें देख रहा है पर जब वो रूम में देखता है तो उसे कोई नहीं दिखता। और वो एक दूसरे को एक साल से डिट कर रहे थे क्या तुम जानते हो इसके बारे में कुछ देखता है उसे इस बारे में कुछ भी नहीं पता। यह सारे सवाल तुम उस आदमी से क्यों नहीं पूछते जिसे तो उसका लावर बता रहे हो। टेटेक्टिव कहते हैं कि उसने तुम्हारी पत्नी को नहीं मारा इस बात का उसके पास गवा है। जिस वक्त तुम्हारी भीवी उसके घर से निकली उसके बाद उसको उसके बॉस का फोन आया था और एक घंटा उसी से बात कर रहा था। डेटेक्टिव कहते हैं कि लोग हमेशा husband कोई suspect मानते हैं जब भी wife cheat करती है और उसके बाद उसकी wife का अगर murder हो जाए तो Alice की मा आती है और डेविड से कहती है कि मैं Billy को अपने साथ रखना चाऊंगी और डेविड उससे कहता है कि उसके पास उसकी nanny है तो अच्छा होगा कि हो मेरे साथ ही रहे Alice की मा डेविड से पूछती है कि तुमने Alice के बारे में सुना उसको Alice की मौत का सबसे ज़्यादा दुख हुआ है उसको hospital में भरती किया गया है ठीक करने के लिए तो डेविड गुस्ते में कहता है मुझे कुछ फरक नहीं पड़ता है कि उसका नाम क्या और वो कौन है मेरे पास मेरा बेटा है तो Alice की मा कहती है कि ऐसे बहुत लोग थे जो एलिस से प्यार करते थे डेविड कहता है कि मैं मेरी बीवी से प्यार करता था मुझे दूसरों से वरक नहीं पड़ता सबके जाने के बाद क्लेर डेविड से पूछती कि कि क्या तुम ठीक हो तो डेविड उससे पूछती कि फिर तुम अब क्या करोगे तो डेविड उससे कहता है बस मुझे उस आदमी को सबसे पहले धूंड़ना है जिसने मेरी बीवी को मारा उसके बाद डेविड उसके घर में हुए खून के बारे में इंटरनेट पर सर्च करता है इंटरनेट पर उसे एक न् बच्चों की नैनी को कुलाडी से मार दिया और उसके बाद अपने बच्चों को उसके नेल में डूबा कर मारा और बाद में खुद केनल में कूट कर खुद खुशी कर ली डेविड वो सारे आर्टिकल्स निकाल कर अपने बेडरूम की दीवार पर लगा देता है जिससे कुछ आर्टिकल्स देख रहा था तो क्लेर उससे पूछती कि यह सब क्या है डेविड कहता है कि यह सब अंसौल्व क्राइम्स है जो इस शेहर में कैनल के आसपास हुए और वो यह सब इसलिए देख रहा था ताकि उससे कोई सिमिलरेटी मिल सके क्लेर उससे कहती कि दुम् करने के लिए माफी मांगती है और वो कहती है कि उसे घर को सजाना है क्योंकि क्रिसमस आ रहा है तो डेविड उससे कहता है हां में ठीक हूँ वह उस आर्टिकल की तरफ देखता है जिस पर लिखा था कि उस आदमी ने आकर नैनी को मारा था वो आर्टिकल देखते देखते वो सोफी को वहां से जाने के लिए कहता है उसके बात सीन सिधा अगले दिन पर मूडती है जहांपर डेविड अपने काम पर 20 सधी के पूराने कैमरा से एक वीडियो फुटेज रिकॉर्ड करता है अपने ही स्टूडियो की डेविड जब वो फुटेज चेक करता है तो उस उसके रूम की फुटेज दिखती है जहां पर वो आदमी उसके बेटरूम के पास खड़ा था डेविड उस फुटेज की रील चेक कर रहा था और तब ही उसे अपने सामने की दिवार से आवाज सुना ही देते है जहां पर उसने आर्टिकल्स लगाए थे डेविड सोफी को अ पारे आर्टिकल्स वहां से हटा कर उस दिवार को तोड़ता है उसे उस होल में से एक जगा दिखती है वो लाइट बल्प से उसके अंदर चेक करता है पर उसे वहां पर कुछ नहीं मिलता डेविड अपने घर की सीड़ों पर बैठा था और उसकी नजर घर के बैक डूर प उससे पूछती कि क्या हुआ वो बिली और सोफी से कहता है अब जर्दी तुम लोग कपड़े पेन लो क्योंकि तुम लोग यहां से जा रहे हो यह जगा अब तुमारे लिए से नहीं है डेविड उन्हें होटल में एक रूम बुक करवा के देता है और उन्हें वहीं पर र से कहता है तो डेविड उससे प्रूर में जोघोता है हमसे पहले अंपर रहती थी वर पागल ओगई थी बर इसा नहीं था वह और अवरत कुछ 34-35 साज साथ की थी और उसने अपने पूरे घर को आग लगा दी उसका बेटा उसाग के अंदर जलकर मर गया पर उस ओरत ने कहा कि उसने वो नहीं किया था सेम मेरे और एलिस की केस की तरह उस ओरत ने कहा था कि ये सब शैतान ने किया है लोग बात ही कर रहे थे तब ही डेवीड को बिली के रूम के खिड़की के परदे पर एक आदमी की परच्छाई दिखती है तो वो अपने बेटे से पूछता है कि क्या सोफी तुमारे साथ है इस वक्त रूम में तो बिली उससे कहता है नहीं वो नहाने गई है डेवीड बिल से इसी वक्त बाहर निकलो पर बिली को शायद ये बात सुना ही नहीं देती तो डेवीड अपने घर से दोड़ते हुए उस होटल के रूम तक जाता है वो होटल का दर्वाजा तोड़के अंदर घुसता है तो वहाँ पर कोई भी नहीं होता है वो फिर से बिली और सोफी को अपने घर में शिफ्ट करता है इन सब चीजों से सोफी बहुत ही परशान हो जाती है वो डेवीड से कहती है कि एक तो मुझे पता नहीं कि यहां पर क्या हो रहा है और अगर बिली का सवाल नहीं होता तो मैं कब कि यहां से चली जाती डेवीड कहता है कि हा मैं समझ सकता तो उसके सामने डेवीड रहता है डेवीड उसे पकर कर नीचे ले जा रहा था पर सोफी समझती है कि यह सब डेवीड नहीं किया है वो डेवीड के साथ नीचे जाने के लिए मना करती है और जोर दो से चिलाती कि छोड़ दो मुझे पर डेवीड उसकी एक नहीं सुनता ब पिली और मैं हम दोनों भार किसी का पीछा कर रहे थे और उसी वक्त मुझे तुम्हारे चिलाने की आवाज सुनाई दी और मैं दोड़ते वे तुम्हारे रूम में आया वो हमें अलग करने की कोशिश कर रहे है क्या तुमने किसी को घर के अंदर देखा पर सोफी कोई भी दिखाई दे तो तुम मुझे सबसे पहले बताओगे उसके बाद डेविड बिली को वाक के लिए लेकर जाता है जहां पर उसे ग्रास में एक और दिखती है वो बिली से पूछता है कि तुम्हें घास के अंदर कुछ दिखाई दे रहा है तो बिली उससे कहता है कि नहीं कर लेता है वहाँ पर बिली दस तक गिन रहा है जैसे उसका गिन कर होता है तो डेविड अपनी आज़के खोलता तो देखता है कि सामने कोई भी नहीं था डेविड ये रो लेकर सिदा क्लियर के पास जाता है और कहता है मुझे अभी इस फुटेज को डेवलप करना है भर के थी कि पूरा स्टूडियो बुक्ट है और इसे दो-तिन दिन लगेंगे और डेविड कहता है कि मुझे इस फुटेज को अभी देखना है प्लीज तुम समझने की कोशिश करो रात को जब डेविड सो रहा था तब उसे एक आवास सुना ही देती है कि तुम मेरी तरह हो जब डेविड के आखे खुलती है तो वो देखता है कि जिस आदमी न अपनी बीवी को इस रूम में मारा था वो उसके सामने खड़ा था वो आदमी उसके टेबल पे रखे ग्लास का पानी पीता है और उसके बाद नीचे बैट कर कुछ बांध रहा था पर जब वो उटकर देखता है तो उसके टेबल पर जो पानी का ग्लास रखा था वो पूरी तरह खाली था तो डेविड उस ग्लास को फिर से भर कर चौक से आउटलाइन कर देता है ताकि अगर कोई वो ग्लास उठा है तो उससे पता चल जाए उसी वक्त डेविड को अपने बेडरूम के दर्वाजे पर किसी की परचा ही जाते हुए दिखती है वो उटकर दोड़ते है भायर जाता है तो देखता है फ्लोर पर पेरो के निशानते तो उसे लगता है कि उसका शक सही था सुबो को जब डेविड के आके खुलती है तो डेटेक्टिव मैक नमारा उसके सामने बैठा था और वो उसे अपने साथ चलने के लिए कहता है डेटेक्टिव डेविड से कहता है कि हमें कैनल से एक हतोडा मिला है जिसके ओपर तुमारे फिंगर प्रिंट से तुमारे वाइफ के बॉइफरेंड ने कहा कि वो हतोडा उसका है और जिस रात वो गायब ही वो हतोडा भी घर से मिसिंग था कैया इस बात को कोई जवाब है तुम्हारे पास तो डेविड कहता है कि 1902 में मेरे घर में एक मडर हुआ था जहां पर एक आदमी ने अपने पूरी फैमली को मार दिया था और मुझे लगता है कि इसी आदमी ने ये सब किया हुआ है और मैंने ये सब एक फूटेज में रिकॉर्ड किया है तुम्हें कुछी की तरह मर गए तो पर डेविड बिली से कहता है कि हम दोनों हमेशा साथ रहेंगे मैं तुम्हें कभी भी छोड कर नहीं जाओंगा अपने बेटे बिली को सुनाने के बाद डेविड की नजर उसके दीवार के होल में जाती है जहां से उसे आप फिर से आवाजे सुना ही दे पूटू देखते हैं वक्त डेविड को फिर से नीचे के रूम से कुछ आवास सुना ही देती है जब वो नीचे जाकर देखता है तो उसे फ्लोर पर पेरों के निशान मिलते है जो घर के बैकडूर की तरफ जा रहे थे डेविड घर का बैक साड़ चेक करता है तो उसे फि निकलता है जो दैविड की तरफ बढ़ रहा था उस हाथ को देखकर डिविड के हुई पर फटड़ जाती और वो सिदा अपने घर की तरफ भागता है तोडीधर के बाध क्लेर डेविड के घर पर आती है वो फुटेज लेकर जो डिविड ने डेविड ने डेवलप करने के सब्सक्राइब ये जाकर पुलिस को बताओ, मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं उन्हें बताऊंगी कि तुम कितने अच्छे इंसान हो, पर डेविड कुछ और ही बोलने लगता है, वो कहता है कि वो लोग बच्चों को इस रूम में सेक्रिफाइस करते थे, तुम जानती नहीं, बच्चों का ख देखो तो मैं सब अपने आप पता चल जाएगा, डेविड वो फुटेज शुरू करता है, और उसके बाद क्लियर उससे कहती है कि नहीं, मुझे कुछ भी नहीं दिख रहा है, तो डेविड खुश हो कर कहता है कि देखो मैंने कहा था कि मैं पागल नहीं हो रहा हूँ, क्ल प्लीज टीव बंद करो, मुझे डर लग रहा है, वो औरत फुटेज के अंदर कैमरा के पास आ रही थी, फुटेज बुरी ब्लैक हो जाती है, और गाइस बिलीव मी, ये जम्स के रितना खतरना के मैं आप से रेकमेंड करूँगा कि आप मूवी में ये जरूर देखें, औ तुमने एक औरत को इसके घर के अंदर जाते देखा और इसने पका उस औरत के साथ कुछ किया है, डेटेक्टिव डेविड से पूछते है कि तुमने क्या किया डेविड, पर डेविड कहता है कि मैंने कुछ भी नहीं किया, ये कहता ही डेविड फिर से घर के अंदर भागत जा रहा था और डेटेक्टिव भी उसका पीछा करते हैं सुरंग के अंदर भाकते बाकते डेविड को क्लेर की आवाद सुनाई देती है जो कहती है कि रुको रुको और आप यहां पर खुलता है मुवी का स्लिप लॉट डेविड की दिमाग में जैसे मेमरीस की बाड आ जात डेविड रोने लगता है और भाकते बाकते उसे एक टनल में उस दिन की मेमरी दिखाई देती है जिस दिन उसकी बीवी मरी थी तो एज़ा ओडियनस हमे पता चलता है जब डेविड उस पुब्लिक टॉयलेट में गया था उस दिन तो क्या हुआ था डेविड को दिखा यह देद है कि एक आदमी उसके कान में कह रहा था कि मालिक को तुम्हारी बीवी की जरुवत है मार दो उसे डेविड पब्लिक टॉइलेट से बहार निकलता है और उसकी बीवी उसे कनल के पास मिलती है वो अपनी बीवी को पकड़ कर गंदी गालिया देने लगता है उसके बाद कनल को निकलता था डेविड उस पाइप के अंदर घुच जाता है और वहां से आगे भागता है डेविड जब पीछे टॉर्च मार के देखता है तो वह एलिस का भूत उसके पीछे ही था बागते बागते डेविड पाइप के एंड पर पेर पकड़ लेता है पर धक्का देता है वैसे ही एलिस का भूत डेविड को नीचे खिछ लेता है और उसे डूबा के मार देता है डेटेक्टिव बिली को बचा लेते हैं और उससे पूछते कि क्या तुम ठीक हो सीन सिधा अगले दिन पर मूटती है जहां पर एलिस की मा बिली को लेने आई थी एलिस की मा एस्टेट एजएंट से घर के बारे में बात कर रही थी तो बिली उनसे पूछता है कि क्या वो अपनी बुक अंदर से लेकर आ सकता है वो उससे कहती कि हाँ पर जल्दी आना बिली अपनी बुक लेकर जाने ही वाला था उससी वक्त दीवार के पीछे से दरवाजा खोल के कार से कुछ जाता है इसके बाद हमें सिधा घर का सीन दिखाये जाता है जहां पर इसटेट एजंट पूरे घर को बंद कर रही थी उससे उपर के रूम में बिली अंदर उसे दरवाजा बंद करते दिखता है वो उसकी दरब दिखकर समाइल करती है और मूवी से रिलेटेड कुछ थेयरी के बारे में तो मेरे ख्याल से इस घर के जो सबसे पहले ओनर थे वो लोगों ने शायद इस घर में satanic rituals शुरू किये उन्होंने सबसे पहले अपने बच्चों को कैनाल में sacrifice किया और जब वो खुद मर गए तो जो कोई भी इस घर में रहने क कितना बुरा हुआ उसने अपने ही बीवी और अपनी बेगुना दोस्त को मारा और उसे पता तक नहीं चला कि उसमें मारा है और मेरे ख्याल से जो आदमी डेविड को हमेशा दिखाई देता था उसके साथ भी यही हुआ होगा क्योंकि उसकी स्टोरी भी डेविड से बहु गया होगा और खुद भी कूद गया होगा पर बिली के समय डिटेक्टे उसे बचाने के लिए वहाँ पर था और ऐसे इस घर की आत्मा है उनके ना चाते होए भी उनके बच्चे सेक्रिपाइस करवा देती थी यहां एक और फैक्ट है जिस किसी की भी मौत उस घर के अंदर होती थी या कनल के पास होती थी उसकी आत्मा करप्ट हो जाती थी क्योंकि हमने एंड में देखा डेवीड ने अपने बेटे को बचाने के लिए खुद उसे उपर धका दे दिया ताकि वह बच सके और वो खुद एलिस के भूत के साथ अंदर चला गया पर जब बिली अपन होरर मुवीज में से एक है और मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप ये मुवीज जरूर देखें तो वीडियो को लाइक करो और कमेंड में मुझे बताओ कि आपको एक्स्प्लानेशन कैसा लगा मैं ऐसी और यूनिक मूवीज लाने वाला हूँ जिसको देखकर आप यह ही कहोगे कि यार ये मुवीज कहां थी मेरे इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें क्योंकि मैं आने वाली वीडियो की डीटेल्स वहां पर डालता रहता हूँ और अगर आपको ये मुवीज द गल्ट झाल